अगर आप सिनेमा के सच्चे दीवाने हैं तो जानते ही होंगे कि फिल्मों को नापने का सबसे सटीक तरीका ऑस्कर अवार्ड्स के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर है। जिसके हाथ ये ट्रॉफी लग जाती है वो फिल्म हिस्ट्री में अपना नाम सबसे मोटे अक्षर में लिखवा देती है। अब इसे हमारी बुरी किस्मत समझिए या फिर कुछ मोटी जेब वाले लोगों की गंदी पॉलिटिक्स कि इंडियन फिल्मों का हाथ ऑस्कर के मामले में पूरी तरह खाली था, है और शायद आगे भी खाली रहेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deeksha, welcome to Filmi Indian. हाजिर हूं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर जिसमें दस दमदार फिल्मों से आपकी मुलाकात कराने वाली हूँ, जिनको शायद सच्चे दिल से आगे बढ़ने का मौका दिया जाता तो हम एक दो नहीं बल्कि पूरे दस के दस ऑस्कर इंडिया को जिता सकते थे। दो हज़ार बारह में रिलीज हुई पान सिंह तोमर इसी नाम के एक एथलीट के अराउंड लिखी गई है जो किसी ज़माने में इंडिया के लिए मेडल जीत कर लाते थे, लेकिन फिर करप्शन और पॉलिटिक्स में ऐसे फंसते हैं कि जंगल में कूदकर बंदूक उठाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। कैसे एक सीधा साधा फैमिली वाला इंसान देश का सबसे मशहूर डकैत बन जाता है और पूरी गवर्नमेंट को हिलाकर रख देता है, सारे जवाब आपको यूट्यूब पर एकदम फ्री में देखने को मिल जाएंगे। दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई jallikattu एक नई टाइप की लड़ाई हमारे सामने रखती है जिसमें इंसानों का सामना कुछ खतरनाक जानवरों से होता है। अगर बच गए तो जीने का दूसरा मौका मिल जाएगा, वरना जान से हाथ धोना पड़ेगा। jallikattu एक अलग ही टाइप का एक्सपीरियंस है जिसको शायद आपने पहले ना तो कभी देखा होगा और दोबारा देखने का मौका भी नहीं मिलेगा। फटाफट अमेजॉन प्राइम पे जाइए और फिल्म को तुरंत निपटा डालिए। दो हज़ार बारह में रिलीज हुई गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्मी दुनिया की सबसे मशहूर दुश्मनी को हमारे सामने रखती है जिसमें एक नेताजी का पंगा एक मामूली से मजदूर से हो जाता है, लेकिन ये लड़ाई आने वाली दो तीन पीढ़ियों तक चलती रहती है जिसमें खून की नदियां बह जाती हैं। अगर आप क्राइम थ्रिलर्स देखने के शौकीन हैं तो फिर ये फिल्म सीधा आपको जन्नत के दर्शन करा देगी, जिसका रास्ता यूट्यूब से होकर निकलता है, जहां पर बिना पैसे खर्चे आप इस फिल्म के दर्शन कर सकते हैं। दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई राक्षसिन एक सीरियल किलर को हमारे सामने रखती है जो लड़कियों की जान से खिलवाड़ कर रहा है और उनके बॉडी पार्ट्स को अलग अलग जगह पर टांग कर खुल्लम खुल्ला पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को चैलेंज कर देता है। कहानी में एंट्री होती है एक पुलिस इंस्पेक्टर की जो किसी जमाने में फिल्म डायरेक्टर बनना चाहते थे और इसी फिल्मी दिमाग का इस्तेमाल करके कातिल तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। अब ये पास हुए या फेल, जवाब आपको यूट्यूब पे एकदम फ्री में देखने को मिल जाएगा। दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई पेरानबू एक फादर और डॉटर के स्पेशल बॉन्ड को हमारे सामने रखती है जिसमें बेटी के खतरनाक बीमारी में फंसने के बाद उसके फादर हमेशा के लिए जिंदगी खत्म करने का फैसला कर लेते हैं। तब फिल्म में एंट्री होती है एक ट्रांसजेंडर की जो इन दोनों का जिंदगी को देखने का नजरिया बदल देती है और एक नई शुरुआत की तरफ ढकेल देती है। फिल्म को आप अमेजॉन प्राइम पर देख सकते हो, ढाई घंटे का बलिदान देना पड़ेगा। दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई लूसिया इसी नाम के ड्रग्स के अराउंड लिखी गई है जो किसी भी इंसान के दिमाग के साथ छेड़छाड़ करने की ताकत रखता है, जिसमें ड्रीम्स और रियलिटी के बीच का फर्क लगभग खत्म सा हो जाता है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब सपने वाली दुनिया में इंसान की हर इच्छाएं पूरी होने लगती हैं और वो हकीकत में वापस लौटने से डरने लगता है। फिल्म को आप एम एक्स प्लेयर पे एकदम फ्री में देख सकते हो, एक भी पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई super deluxe चार अलग अलग कहानियों को आपस में जोड़ने का काम करती है, जिसमें एक प्रीस्ट हैं जिनको भगवान ने जिंदगी जीने का दूसरा मौका दिया है, एक ट्रांसजेंडर है जो वापस अपने बेटे से मिलने घर लौटने वाली हैं, एक अतरंगी से कपल है जो गलती से एक मर्डर के बीच में फंस जाते हैं और चौथा एक लड़का है जो गलती से अपनी माँ को एक अडल्ट फिल्म में देख लेता है। अब इन सब कहानियों में कॉमन क्या है, ये लोग आपस में कैसे जुड़े हुए हैं, सारे सवालों के जवाब आपको नेटफ्लिक्स पर ढूंढने से मिल जाएंगे। अब आपको बची हुई टॉप तीन फिल्मों के बारे में बताऊं उससे पहले चार ऐसी फिल्मों के बारे में बताऊंगी जो इस लिस्ट में तो जगह नहीं बना पाई लेकिन कंटेंट के मामले में कमजोर बिल्कुल भी नहीं है और इनको गलती से भी मिस करने की गलती बिल्कुल मत करना। 2019 में रिलीज हुई Avane Srimannarayana एक जादू की तरह है जिसमें एक्शन और सस्पेंस कूट कूट के डाला गया है, जिसको आप अमेजॉन प्राइम पे देख सकते हो। 2015 में रिलीज हुई मसान हमारी सोसाइटी की घटिया सोच को आईना दिखाने का काम करती है। फिल्म को आप यूट्यूब पर एकदम फ्री में देख सकते हो। 2019 में रिलीज हुई कमलंगी नाइट्स वैसे तो खुशियों से भरी हुई है, लेकिन इसका क्लाइमैक्स आपको हार्ट अटैक दे सकता है। फिल्म आपको अमेजॉन प्राइम पर मिल जाएगी। 2018 में रिलीज हुई रंगस्थलम सही और गलत की लड़ाई हमारे सामने रखती है, जिसमें दो भाई मिलकर पूरे सिस्टम से पंगा लेने का मन बना लेते हैं। फिल्म को आप अमेजॉन प्राइम पर देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं अपनी ऑस्कर वाली लिस्ट की टॉप तीन फिल्मों के बारे में। 2004 में रिलीज हुई ब्लैक फ्राइडे का कनेक्शन 1993 में हुए एक बॉम्ब ब्लास्ट के साथ जुड़ा हुआ है, जिसने पूरे बॉम्बे को हिलाकर रख दिया था और 300 से ज्यादा लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था। फिल्म में इस दिन को चार अलग अलग नजरियों से दिखाने की कोशिश की गई है, पुलिस, क्रिमिनल, विक्टिम और मिडिलमैन। कौन सच्चा है कौन झूठा, सारे जवाब आपको यूट्यूब पर एकदम फ्री में देखने को मिल जाएंगे। 2019 में रिलीज हुई आमिस एक डॉक्टर और कॉलेज स्टूडेंट के बीच में एक अतरंगी सा रिलेशनशिप हमारे सामने रखती है, जिसका रास्ता पेट से होकर गुजरता है, क्योंकि इन दोनों की फूड हैबिट्स नॉर्मल लोगों से काफी अलग हैं और होश उड़ाने वाली हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब ये दोनों खाने के लिए अपने प्यार की वजह से मेंटल बैलेंस खोना शुरू कर देते हैं और धीरे धीरे साइको बनना शुरू हो जाते हैं। फिल्म को आप मूवी सेंट्स डॉट कॉम नाम की ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हो, जिसमें सौ रुपए की कुर्बानी देनी पड़ेगी। और अब बारी है उस फिल्म की जो हमेशा मेरी फेवरेट लिस्ट में सबसे ऊपर आती है, क्योंकि इसके जैसी दूसरी फिल्म दुनिया में ना तो अभी तक बनी है और ना ही कभी बन सकती है। 2018 में रिलीज हुई tumbbad एक माइथोलॉजिकल थ्रिलर है, जिसमें देवी देवताओं का सहारा लेकर एक फिक्शनल कहानी तैयार की गई है, जिसके सेंटर में इंसान के लालच को रखा गया है। tumbbad गांव में एक मिस्टीरियस किला है जिसके नीचे बेशकीमती खजाना गड़ा हुआ है, लेकिन खजाने तक पहुंचने का रास्ता हस्तर नाम के राक्षस से होकर गुजरता है, जो इंसानों की जान लेने में एक्सपर्ट माना जाता है। इस फिल्म को आप अमेजॉन प्राइम पे देखिए और उसके बाद जरा सोचकर देखिएगा आखिर ऐसा क्या रीजन है कि tumbbad को ऑस्कर नहीं भेजा गया, जो इंडियन सिनेमा को पूरी दुनिया में नंबर वन बना सकती थी। तो दोस्तों, ये थी वो स्पेशल फिल्में जिनको देखने के बाद ऑस्कर वाला सपना शायद आपको पूरा होता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन बस शर्त इतनी सी है कि नेपोटिज्म और पॉलिटिक्स को इंडिया से टाटा बाय बाय बोलना पड़ेगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.